SBI Clerk Set 5 का discussion है बउआ जी आज। थोड़ा सा वीडियो एक दिन लेट जा रहा है, इसके लिए सॉरी। मैंने आपसे कहा था कि कुछ थोड़े पर्सनल कुछ इश्यूज चल रहे हैं, कोरोना काफ़ी करीबी लोगों तक पहुंच गया था, उसी में कुछ डिस्टर्बेंस है, तो एक दो दिन का डिस्टर्बेंस है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि सभी वीडियोज आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। और एक और आप लोगों से सजेशन चाहिए था। सजेशन ये बउआ जी कि मैं सोच रहा था कि जब मैं आपको सेट देता हूँ तो उसके साथ ही उसका आंसर की भी दे दूँ, ताकि आप लोग सेट सॉल्व करके अपने मार्क्स को मैच कर लें। उसके बाद आप लोग discussion करते तो एक थोड़ा सुविधाजनक चीज़ है आपके लिए हो जाते हैं। कभी-कभी एक दिन लेट हो जाता है तो मुझे लगता है आप लोग डिस्टर्ब हो जा रहे हैं। तो इन केस अगर ये सजेशन आप लोग को अच्छा लग रहा है तो मुझे कमेंट करके बतलाइए, तो मैं आंसर की भी दे दूँगा। और अगर ऐसे ही अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही चलने दिया जाए, क्या लग रहा है। चलिए discussion स्टार्ट करते हैं। बहुत आसान सेट है, बहुत ही ज़्यादा आसान सेट है। इस सेट में शुद्ध जिसके पास अप्रोच रहेगा ना बुआ जी, जिसके पास नॉलेज रहेगा, कॉन्सेप्ट रहेगा, उसका पूरा मार्क्स आ जाएगा। तरीका देखा जाए, सीखा जाए, हो सकता है कुछ चीज़ें बेहतर हो जाए। सबसे पहले हमारे पास है बुआ जी पैसेज। पहले पैसेज को देखा जाए, पैसेज को इजीली देखा जाए। कहाँ है पैसेज जी? हम्म, ये हमारे पास पैसेज था, जीएसटी पे पैसेज था। पैसेज हालांकि बहुत छोटा था, बहुत बड़ा पैसेज नहीं था। इतने बड़े पैसेज को अगर कंफर्टेबली पूरा पढ़ लिया जाए एग्जामिनेशन में तो कोई खास दिक्कत होने वाला नहीं है, क्योंकि जो हमारा नियम है बउआ जी, अपने नियम से हम लोग वैसे भी कम से कम दो दो लाइन तो पढ़ते ही थे और बीच में डाटा को पढ़ते ही हैं, ध्यान से देखा जाएगा तो जब दो दो लाइन हम लोग पढ़ते हैं बउआ जी और डाटा को हम लोग पढ़ लेते हैं तो ध्यान से देखा जाएगा, service tax GST, the federal council that is tasked with overseeing all the all the regulatory aspects of the indirect tax and had its hands full, from recommending the rates that could apply to various products and services to deciding on what could be tax exempted. The GST Council has had the onerous task of laying out the policy framework for administrating the tax in a manner that benefits all stakeholders, the government, the consumer and the supplies along the value chain. ये पूरा आपका शुरुआत का दो लाइन हुआ जो हम लोग के लिए पढ़ना बहुत ही ज़्यादा जरूरी था। इससे इतना ही, इससे एक थीम मालूम चल जाएगा कि ये जो पैसेज है ये जीएसटी के बारे में पॉजिटिव व्यू देने के लिए लिखा गया है, सीधी सी बात है। अब समझिएगा ध्यान से, थोड़ा सा आप यहां से आगे बढ़ेंगे तो एक वर्ड आपको यहां दिखाई पड़ेगा, इलिसिट प्रॉफिट्स।
मतलब कुछ इसमें ड्रॉबैक्स की बात हो रही है। थोड़ा सा और यहाँ से आप ध्यान देंगे तो आपको एक और, और वर्ड दिखाई पड़ेगा, लूप होल्स। रैंडम आप पूरा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं रैंडम की बात कर रहा हूँ। डाटा में यहाँ लिखा हुआ है 1200 officers simultaneously conducting searches at three sixty, at three thirty six different location. तो सर्च कब हो रहा है? जब कुछ चीज़ें हुई हैं। मतलब जीएसटी के बारे में लिखा गया है, जीएसटी कैसे लाया गया, क्या लाया गया। GST has an onerous task of laying out the policy framework. GST का काम ये था, कुछ इससे प्रॉब्लम्स होने लगे। अब प्रॉब्लम्स के बाद जाहिर सी बात है कि ये पूरा पैसेज किसका होगा बाबा जी? सॉल्यूशन का होगा। तो सॉल्यूशन रिलेटेड सारा आपका आंसर यहीं मिल जाएगा। यहाँ पे आप साफ साफ देखेंगे जुलाई 2017 जीएसटी काउंसिल है, इन प्रिंसिपल है, has made mandatory for new dealers है, ये आपका registering under the composition scheme है। ये पूरा पैसेज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सॉल्यूशन तो वैसे भी हम लोग को पूरा पढ़ लेना था, ऊपर से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जीएसटी के बारे में इंट्रोडक्शन दिया गया है और कुछ उसमें जो गड़बड़ियाँ आई हैं, जो लूपहोल्स हुए हैं, उनके बारे में बतलाया गया है और लास्ट में सॉल्यूशन है। तो अगर इतनी चीज़ों को समझ लेंगे और पैसेज को आपने पढ़ लिया होगा, हालांकि छोटा पैसेज था, पढ़ सकते थे। अब देखिए सेंस बेस्ड क्वेश्चंस बन जाएंगे। विच ऑफ द फॉलोइंग, पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा बाबा जी आप लोग को, चलिए ध्यान से देखा जाएगा। Which of the following is true as per the passage, ध्यान से देखा जाए। The GST has opened up a can of worms, ये जो लाइन है जीएसटी के बारे में निगेटिव है, नहीं, पैसेज जीएसटी के बारे में पॉजिटिव था, उसमें कुछ गड़बड़ियां थी, वो हम लोग को देखना है। There would be no fraud after the Aadhaar is linked with tax payers. अच्छा, अभी तो आधार लिंक हो गया है तो फ्रॉड तो होगा ही, ऐसा थोड़ी कि फ्रॉड नहीं होगा, फ्रॉड की तो बात ही हो रही थी, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता है। The new dealers have to physically go for new registration. अच्छा, डीलर्स को फिजिकली जाना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन के लिए, ये लॉजिकल बनने वाला सीक्वेंस नहीं है। तो यहाँ पे थोड़ा सा देख लेना होगा कि यहाँ पे डीलर्स का बात कहाँ कर रहा है। तो यहाँ पे कहीं बात किया होगा, हाँ देखिए यहाँ पे हमने घेरा था, हाइफन भी था। New dealers registered under the composition scheme for small business to either authenticate their address और submit to physical verification of their business. मतलब ईदर और, दो संभावना है। जब बाबा जी दो संभावना है तो ये भी गलत हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? None of the above. Answer क्या हो जाएगा? None of the above. Clear हो गया। दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं, कितना आराम से बनेगा देखा जाए। According to the passage, question दिख रहा होगा, क्वेश्चन को देखिए और समझने का प्रयास कीजिए कैसे बनाया जा रहा है। According to the passage what remedial actions, what remedial actions are suggested to avoid the fraudulent activities. अच्छा, क्या क्या रेमेडी बतलाया गया है? अगर आप इसको जहां से हाइफन दिया गया था वहां से सारे पॉइंट्स को पढ़ेंगे तो आप ध्यान से देखेंगे कि आपने भी जस्ट पढ़ा है कि वहां पे ऑथेंटिकेशन ऑफ आधार का बात किया गया था, बायोमेट्रिक बेस्ड यूनिक का बात किया गया था, फिजिकल वेरिफिकेशन का बात किया गया था, लिंक आधार का बात किया गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑल ऑफ द अबव, ये आंसर हो जाएगा। जहां सॉल्यूशन वाला पैराग्राफ है वहां पे सारी चीजें लिखी हुई हैं, डायरेक्ट सीधा क्वेश्चन है, कोई खास इसमें प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से देखा जाएगा।
Which of the following is true about GST? GST के बारे में कौन सही है? GST applies different rate to same product. अच्छा, जब एक ही प्रोडक्ट के हर जगह अलग अलग रेट होंगे तो जीएसटी बनाया किस लिए गया है? जीएसटी इसलिए ना बनाया गया कि वनरस टास्क लिखा हुआ था, तो ये तो सही नहीं है। The tax has become a subject of national unrest, नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है, नेशन तो टैक्स देने में हमेशा आगे ही रहता है ना। Some loopholes have been exploited, एकदम सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ओनली थर्ड। आंसर क्या होना चाहिए बुआ जी? थर्ड होना चाहिए। कुछ लूप होल्स दिखे हैं तो लूप होल्स को ठीक किया जाएगा, क्वेश्चन आ रहा होगा सामने, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से देखा जाएगा, आंसर को मैच करते चलिएगा। Why has the GST legislation and its unsuccessful implementation become a challenge? अच्छा, जीएसटी का अनसक्सेसफुल मतलब प्रॉब्लम कहाँ आया? तो प्रॉब्लम लूपहोल्स था, आप जस्ट पढ़ के आए हैं, सीधा डायरेक्ट था, देखा तो कहीं लूपहोल्स का बात किया है, ध्यान से देखा जाएगा। GST council has been very busy, not all revenue has been going to the government. ये एक लूपहोल है, जो सारे रेवेन्यू है वो गवर्नमेंट के पास नहीं जा रहे हैं, लोग चोरी कर ले रहे हैं। पब्लिक आउटक्राई अगेंस्ट it, ऐसा तो कुछ नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा? बी। कुछ गड़बड़ियाँ थी, लोग पैसा चोरी कर ले रहे थे, इसीलिए कुछ प्रॉब्लम आए हैं उसमें। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं बबुआ जी, ध्यान से देखा जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है 5, what can be concluded from the passage below. इस पैसेज से आप क्या कंक्लूड कर सकते हैं? ठीक है, तो कंक्लूड इसका बउआ जी पहला दिया है GST has some challenges in terms of administration, हो सकता है। GST loopholes are easy to identify and it had to decrease the tax theft. The new tax regime has become a tiring. Aadhaar linked GST registration will help curb the malpractices and smooth operations. चूंकि सॉल्यूशन वाले पैराग्राफ से हमेशा कंक्लूजन मैंने आपको बतलाया था कहाँ से लेते हैं, लास्ट पैराग्राफ से लेते हैं, तो जो यहाँ पे सबसे बेस्ट आंसर हो जाएगा वह कहाँ हो जाएगा, Aadhaar linked GST registration will help curb the malpractices. Help करेगा, ऐसा नहीं कि समाप्त हो जाएगा, हेल्प करेगा। तो उम्मीद करता हूँ इस पाँच में पाँच आप लोग को आ गया होगा। पैसेज बहुत ईजी था, एक्सेस ईजी था। अगर ये नहीं बन रहा है तो थोड़ा सा आप अपने रीडिंग स्किल पे वर्कआउट कीजिए। अब देखिए ये सब क्वेश्चंस बनाना है, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी तरीके से बनते हैं, ध्यान से देखा जाएगा। इसमें वो जी क्या कहा गया है कि एरर आपका दो पार्ट में है, two parts have errors and the rest are correct. कौन से दो पार्ट में एरर है, कॉमन से चीजों को ढूंढना है, ध्यान से पढ़ा जाए। देखिए सवाल कैसे बन रहा है। Frequent power breakdown, shortage of drinking water, overcrowd transportation. अच्छा ट्रांसपोर्टेशन क्या है बउआ जी, नाउन है। ट्रांसपोर्टेशन क्या है बउआ जी, नाउन है। और नाउन के पहले क्या आता है बउआ जी, एडजेक्टिव आता है। तो ओवरक्राउड या ओवरक्राउडेड, ओवरक्राउडेड ना हो जाएगा। तो पहला गलती आपका किसमें है, ए में है। अब ए से या तो ए बी में या ए सी में देखना होगा। तो बी में दिया है बउआ जी sum of the problem, sum के बाद नाउन कैसा आता है, प्लूरल, तो प्रॉब्लम्स हो जाएगा ना। तो answer A, sorry A B लगा के छोड़ दीजिए। ये ए था, ये ए था, ये बी था और ये सी था, तो बी सी में ना होगा जी, सॉरी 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 सॉरी, हमारा आंसर हो जाएगा वो देखिए बी में प्रॉब्लम था यहाँ पे, सॉरी, और सी में प्रॉब्लम है, तो आंसर क्या हो जाएगा बी और सी बन गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान से क्वेश्चंस को देखते चलिए। चलिए देखिए आराम से एरर ढूँढने का तरीका होता है, उसको इजीली पढ़ते रहिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। ओनली अ फ्री सोसाइटी, ध्यान से देखा जाएगा, only a free society where in individuals feel dignify. नहीं बउआ जी, फील के बाद हम लोग को चाहिए फील क्या करेंगे, फील आप जो चीज़ करेंगे फील डिग्निफाइड करेंगे, ना कि डिग्निफाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पहला जो एरर हो जाएगा वो कहाँ हो जाएगा, फील डिग्निफाइड, ईडी लगना चाहिए, एडजेक्टिव होना चाहिए, ठीक है। एंजॉय और डिग्निफाई जो है ये सिर्फ नाउन हो सकता है, वर्ब हो सकता है, एडजेक्टिव नहीं हो सकता है। Enjoy basic rights can insure, बउआ जी ये इंश्योर होता है इंश्योरेंस वाला, बीमा वाला, यहाँ पे कौन सा इंश्योर होना चाहिए, E N S U R E. तो फिर गलती कहाँ है, सेक्शन बी में और सेक्शन सी में, तो फिर आंसर हो जाएगा बी और सी। समझ में आ गया, इजीली बन गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से देखा जाएगा। In a fast changing world accelerated by new advanced in technology. अच्छा बउआ जी कॉमन सा चीज है, न्यू एडजेक्टिव उसके बाद तो नाउन चाहिए, एडवांस्ड तो नाउन नहीं है, तो इसको या तो एडवांसमेंट करना पड़ेगा या फिर एडवांसेस करना पड़ेगा, तो गलती वहां पे है। दूसरी गलती कहाँ पे है, तो आगे पढ़ा जाए, एंड डायनेमिक लिखा है, कभी नहीं होगा, ए डायनेमिक होगा, तो फिर गलती किसमें है, बी में और सी में। सबका आंसर बी सी आ रहा है, वाह अच्छा बात है। हम लोग को तो अपने नियम से चलना है, नियम को चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। अब देखा जाए बउआ जी ये question, the objective of the act was to laid, अच्छा टू के बाद लेड कभी हो सकता है, टू के बाद तो वर्ब वन चाहिए ना, तो टू ले डाउन होना चाहिए, है ना, एल ए वाई। चलिए पहला गलती यहाँ पे हो गया। दूसरा देखते हैं तो देखिए दिख रहा है प्रोग्राम्स एंड सर्विस, जब ये नाउन प्लूरल है तो ये भी नाउन क्या होना चाहिए, प्लूरल काउंटेबल नाउन, तो सर्विसेज होना चाहिए। तो गलती हमारा ए में है और सी में है। चलिए तो आंसर हमारा हो जाएगा ए और सी। किस ऑप्शन में है ध्यान से देखा जाएगा, ए सी। इसका आंसर क्या हो जाएगा बउआ जी, फोर्थ। क्लियर है, समझ में आ रहा है कैसे बन रहा है, बस क्वेश्चंस को देखिए। चलिए अगले क्वेश्चंस पे आते हैं। Professor Rao not only gave the students an angry look but also, देखिए सीधा सा नियम होता है बहुत ही ध्यान से समझिएगा, नॉट ओनली और बट ऑल्सो का। जब नॉट ओनली या बट ऑल्सो की बात होती है, समझिएगा यहाँ पे ध्यान से, not only but also, या फिर कोई भी कोरिलेटिव कंजंक्शन, इनको कोरिलेटिव कंजंक्शन हम लोग कहते हैं, समझिएगा ध्यान से, नहीं दिख रहा है लास्ट कॉर्नर तक, ठीक है, वेरी गुड, ध्यान से देखा जाएगा। कोई भी कोरिलेटिव कंजंक्शन जब आ जाएगा नॉट ओनली बट ऑल्सो, ध्यान से देखा जाएगा, तो इसमें समय दिया जाए, थोड़ा सा मैं इसको अच्छे से लिख देता हूं। अगर आपके पास आ गया नॉट ओनली बट अल्सो, समझिएगा इसको, सीधे से नियम को समझिएगा। कोरिलेटिव कंजंक्शन, इसमें ईदर और भी हो सकता है, नीदर नॉर भी हो सकता है, एल्स बट भी हो सकता है, हार्डली when भी हो सकता है, स्कार्सली व्हेन भी हो सकता है। जो भी कोरिलेटिव कंजंक्शन है उसमें यहाँ पे जो पार्ट्स ऑफ स्पीच रहेगा और यहाँ पे जो पार्ट्स ऑफ स्पीच रहेगा, ये दोनों पार्ट्स ऑफ स्पीच सेम होना चाहिए, समझिएगा। बट ऑल्सो के बाद जो पार्ट्स ऑफ स्पीच रहेगा वही parts of speech not only के बाद होना चाहिए। ध्यान से देखिएगा, फिर सुनिएगा। बट ऑल्सो ये सीनियर है, जो दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है ये सीनियर है, और ये जो पहले आ रहा है ये जूनियर है। तो मानिए कि यहाँ पे वर्ब है और यहाँ पे नाउन है, तो हम लोग को वर्ब को बदल के नाउन कर देना होगा, समझिएगा। यहाँ पे नाउन था, यहाँ पे वर्ब था, तो मैंने यहाँ पे वर्ब नहीं किया, बट ऑल्सो के बाद वर्ब नहीं किया, मैंने नॉट ओनली के बाद नाउन कर दिया। तो ये हमेशा याद रखा जाएगा, जो parts of speech but also के बाद रहेगा वही parts of speech not only के बाद रहेगा। अब अगर ये नियम आपके ध्यान में आ गया तो आप यहाँ पे देखिए ध्यान से बउआ जी, बट ऑल्सो के बाद क्या लिखा हुआ है, टेन एक्स्ट्रा पेज। पहले तो गलती यहाँ हो गया, टेन एक्स्ट्रा पेजेज होना चाहिए था, और ये तो बउआ जी नाउन हो गया ना, टेन एक्स्ट्रा पेजेस नाउन हो गया। और देखिए यहाँ पे नॉट ओनली के बाद क्या लिखा गया है, गेव, यानी कि वर्ब लिखा गया है। तो हम लोग को तो बउआ जी नाउन लाना होगा, तो नाउन लाना होगा तो नाउन यहाँ पे आसपास में क्या दिख रहा है, तो क्या करेंगे, नॉट ओनली को आगे लेके चले जाएंगे और प्रोफेसर राव को बाद में लेके चले जाएंगे, तो नॉट ओनली प्रोफेसर राव हो जाएगा, वहाँ भी नाउन हो जाएगा। तो एक गलती ए में है, एक गलती बी में है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी। समझ में आ गया कंफर्टेबली, चलिए बहुत अच्छा। कोरिलेटिव कंजंक्शन का क्वेश्चन है, कॉलम वन कॉलम टू मैच करना है बुआ जी, बहुत आसान क्वेश्चन, इसको ध्यान से देखा जाएगा, सीखिएगा तो दो मिनट में समझ जाइएगा, नहीं सीख पाइएगा तो बहुत परेशान हो जाइएगा। तो ध्यान से इसको देखिए और, और समझने का प्रयास कीजिए। देखिए इसको कैसे बनाना है, एकदम इज्जतदार रूप से देखा जाए। सबसे पहले देखिए ध्यान से, ग्रुप्स, यहाँ ग्रुप्स लिखा है, यहाँ ओ माय गॉड, सबसे ज़्यादा कष्ट होता है पीडीएफ से पढ़ाने में कि जब चीज़ें ऊपर नीचे हो जाती हैं। आई एम सॉरी, एक टाइम पे सारे पीडीएफ को लेकर आते हैं, ध्यान से देखिएगा।
अब जिन लोगों को दिख रहा होगा थोड़ा ध्यान से देखेंगे, ठीक है, थोड़ा सा छोटा हो बुआ जी लेकिन दिख जाएगा, ध्यान दीजिएगा तो। यहाँ पे बुआ जी लिखा है ग्रुप्स, ध्यान से देखा जाएगा। यहाँ बुआ जी लिखा है ग्रुप्स, दिख रहा होगा, और ध्यान से देखिएगा बुआ जी तो यहाँ लिखा हुआ है दे, दे प्लूरल के लिए आया है, मतलब पहला हमारा पेयरिंग बन जा रहा है ए और ई का, ठीक है। अब दूसरा देखा जाए, Creating a relaxing bedroom environment is very important. Bedroom environment है तो इसका तो कोई डेफिसिट से मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ लिखा है, ध्यान से देखा जाए, यहाँ पे क्या लिखा है बाबू जी, दिख रहा होगा आप लोग को, and this can be done using a calming subtle fragrance. तो फ्रेग्रेंस हम लोग रूम फ्रेशनर वगैरह लगाते हैं ना, तो जाहिर सा बात है कि बी का पेयरिंग किससे हो जा रहा है, बी का पेयरिंग एफ से हो जा रहा है। अब ए ई और बी एफ जहाँ जहाँ होगा, सी पढ़ भी सकते हैं नहीं भी पढ़ सकते हैं, आपकी इच्छा है, लेकिन ए ई और बी एफ जहाँ जहाँ होगा वहाँ से हम लोग बाबा जी आंसर ले लेंगे। तो थोड़ा सा ध्यान से देखा जाएगा, ए ई और बी एफ हमारे आंसर में आने वाले हैं। देखिए यहाँ पे ए ई है, बी एफ है तो सी डी है, सिर्फ ए ई बी एफ कहीं नहीं है तो सी डी पढ़ने की आवश्यकता नहीं, आंसर क्या हो जाएगा ए ई बी एफ और सी डी बन गया आपका, बन गया आंसर तैयार हो गया। क्लियर है, समझ में आ रहा है कैसे बना, ईजिली बन जाएगा ऐसे। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए कैसे बनेगा, ये थोड़ा और आसानी से बनेगा, ध्यान से देखा जाए क्वेश्चन को। कॉलम वन कॉलम टू आप लोग को दिख रहा होगा, ध्यान से देखिए ये कितना आराम, आराम से बनेगा। मोस्ट ऑफ अस के बाद वुड है, अच्छा वुड के बाद क्या चाहिए, वर्ब वन चाहिए। वर्ब वन कहाँ है, पुट, दिख रहा है ना, तो बी और डी का पेयरिंग होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए बी और डी किसमें किसमें लिखा हुआ है, इसमें बी डी नहीं लिखा है, इसमें बी डी नहीं लिखा है, यहाँ नहीं लिखा है, सिर्फ यहीं एक बी डी लिखा है, तो आंसर क्या ले लेंगे, बन गया A E B D C F. बाकी सब पढ़ने की आवश्यकता नहीं हुई। अगर समझ में तरीका आ रहा है तो आपसे अभी तक ये तुरंत बन जाना चाहिए था, ये मैं कैसे बना रहा हूँ। सिर्फ वुड देखो, जो जो कमजोर बिंदु है उसको पकड़िए, उसको पकड़ के सॉल्व करना सीखिए, इसी को अप्रोच कहते हैं। इसी को सीख लेंगे तो सीख लेंगे। क्लियर है, आगे बढ़ा जाए। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। बाबू जी क्या करना है इसमें, अच्छा दो या दो से ज्यादा वर्ड इनकरेक्ट हो सकते हैं, ये बहुत ही मिस स्पेल्ट भी हो सकता है और ग्रामेटिकल एरर भी हो सकता है, मिस स्पेल्ट भी हो सकता है और ग्रामेटिकल एरर भी हो सकता है। चलिए इसको बनाया जाए, ध्यान से क्वेश्चंस को देखा जाए। On that deserted place there were signs of rejected. बउआ जी साइंस ऑफ के बाद तो यहाँ नाउन चाहिए ना, ऑफ के बाद हम लोग को यहाँ क्या चाहिए, नाउन चाहिए। अच्छा अब इसमें से कौन कौन नाउन है जरा देखा जाए। पहला वर्ड रिजेक्टेड है, दूसरा वर्ड हमारे पास डेंजर है, डेंजर नाउन है, दिख रहा होगा आपको, ठीक है। तीसरा वर्ड हमारे पास क्या है, कोइंसिडेंस, ये भी नाउन है। और चौथा वर्ड हमारे पास है एक्सीडेंट, ये भी नाउन है, ठीक है। अब ये तो वर्ब है ना, तो अब देखिए कहाँ वर्ब की आवश्यकता है।
तो ये बोल रहा है बट द इंस्ट्रक्टर, अच्छा ये तो सब्जेक्ट हो गया, सब्जेक्ट के बाद यहाँ वर्ब आ सकता है, मतलब वन और टू चेंज हो सकते हैं। मियर, मियर तो अपने आप में एडजेक्टिव है, तो यहाँ तो नाउन ही रहेगा और द के बाद नाउन रहेगा। तो चेंज कौन होगा, वन और टू। चेंज कौन होगा, वन और टू। टू को चाहिए यहाँ पे वर्ब, यहाँ चाहिए नाउन। तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कैसे इसको बनाया गया। तो वन और टू आंसर देखिए यहाँ पे दिख रहा है ना बउआ जी, तो आंसर लगा देंगे ना वन और टू लग गया। चलिए आगे आया जाए, फोर्टीन पे आते हैं। देखिए कितना आराम से बनेगा, ये तो सबसे आसान सा चीज है। असर्टेड का बहुत अर्थ होता है बोलना, और ये शुद्ध नैरेशन वाला प्रॉब्लम है। हाँ देखिए अमित शाह डैश that, तो अमित शाह सेड that, यही ना होना चाहिए, नैरेशन में आपने पढ़ा होगा। तो श्योर है कि अनफेज्ड आगे आ जाएगा, असर्टेड यहाँ चला जाएगा। इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, वन और टू, इजी वे में आंसर आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। द साइंटिस्ट जेनेटिकली, ये बड़ा अच्छा सवाल है, dash talking of designer babies. यहाँ आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो जेनेटिकली इंजीनियर होना चाहिए, ठीक है, जेनेटिकली उनको बनाया जा रहा है, तो श्योर बात है कि ये जो वर्ड आपके पास है, ठीक है, सॉरी ध्यान से, अब इसमें थोड़ा सा ये हैव के पास थर्ड होना चाहिए, तो ये आंसर होना चाहिए to start engineer our children, हम लोग को बच्चों को सिखाना। थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको मालूम चलेगा, ये लाइन हो जाएगा the scientist genetically start taking, इससे बेहतर होगा द साइंटिस्ट जेनेटिकली, ठीक है, the scientist genetically have, have designer babies. ध्यान से देखा जाएगा, ये पूरा लाइन एक में स्टार्ट, स्टार्ट टॉकिंग ऑफ, ये पूरा एक में है, ये थोड़ा सा आपको वहां मिस्टेक हो गया था। तो ये हो जाएगा the scientist genetically have designer babies which make it theoretically possible to start talking of engineer our children. तो ये स्टार्ट टॉकिंग ऑफ पूरा एक फ्रेज है, ये नीचे आ जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बुआ जी वन एंड थ्री। थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए, इसमें बस थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो गया था, सुधार लीजिएगा आप लोग। अब आते हैं हम्म द प्ला, इसमें क्या करना है बउआ जी, हम्म ग्रामेटिकली करेक्ट बेस्ट अल्टरनेटिव, मतलब इंप्रूवमेंट करना है हम लोग को। द प्लास्टिक बैन इंट्रोड्यूस्ड, ध्यान से देखिएगा आसान सवाल है। The plastic ban introduced by the municipality has been a total failure as there has been no reducing. यहाँ पे एक सीधा सा मैं आपको नियम बतलाता हूँ, नियम को थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा तो ज़्यादा समझ में आपको आ जाएगा जो मैं नियम बोल रहा हूँ। दो वर्ड होते हैं नो और नॉट। नो और नॉट में क्या फ़र्क है थोड़ा सा ध्यान से देख लिया जाए। नो जो वर्ड है बउआ जी, नो के बाद या तो नाउन आएगा या प्रोनाउन आएगा।
लेकिन नॉट जो वर्ड है, नॉट के बाद या तो वर्ब आएगा या एडजेक्टिव आएगा या एडवर्ब आएगा। सीधा सा नियम याद कर लिया जाए, नो और नॉट में यही फर्क है। तो यहाँ जो लिखा गया है नो के बाद रिड्यूसिंग, तो ये तो गलत है, हमको नो के बाद नाउन चाहिए। तो रिड्यूसिंग का नाउन क्या होता है बउआ जी? रिड्यूसिंग का नाउन होता है रिडक्शन। तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे तो देखा जाए has been no reduction, answer आपका आ गया। सिर्फ नो और नॉट के प्रॉब्लम पे सवाल बन गया, इजी। चलिए अगले क्वेश्चन को देखा जाए। एज पर द डायरेक्टिव, ध्यान से क्वेश्चन को देखा जाएगा, the retail prices of both petrol and diesel is revising. पहले तो ध्यान से देखा जाए गलती कहाँ पे है, जब प्राइसेस है तो इज रिवाइजिंग कैसे होगा, तो गलती तो है। अब आपको देखना है कि हैव बीन रिवाइजिंग होगा तो हैव बीन लग रहा है, ठीक है, हैव बीन रिवाइजिंग ध्यान से देखा जाएगा तो ये पैसिव वॉइस, तो आपको अगर ऐसा लग रहा होगा कि हैव बीन रिवाइजिंग, तो कंटिन्यूटी में तो कुछ ऐसा यहाँ पे है नहीं। टेंस को कंटिन्यूटी का अर्थ होता है आईएनजी लगा रहे हैं कि वो काम चल रहा है, तो ये तो बोल रहा है कि एज पर डायरेक्टिव, डायरेक्टिव दिया गया है कि ये काम होना चाहिए या होगा ऐसा। तो अगर थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक सबसे सेफ ऑप्शन कौन सा है बउआ जी, will be revise. Directive दिया गया है कि ऐसा करना चाहिए, ऐसा होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से देखा जाएगा। We got, अच्छा यहाँ पे बउआ जी है दे अराइव्ड, तो आपको पता होगा कि आफ्टर और बिफोर का नियम, जब यहाँ पे दे अराइव्ड उसके पहले कोई काम हुआ है तो वो पास्ट परफेक्ट में होना चाहिए। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाना चाहिए पास्ट परफेक्ट में बउआ जी, वी हैड गॉट बन गया। सीधा सा टेंस का ग्राफ नंबर वन जो आप लोग क्लास में पढ़ाया गया था, अगर सिंपल पास्ट से पहले कोई काम होगा तो वो पास्ट परफेक्ट में चला जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाँ, we still have some farm equipment that hasn't been used since. अच्छा ध्यान से देखा जाए तो सिंस लगा हुआ है तो या तो परफेक्ट या परफेक्ट कंटिन्यूअस, और इक्विपमेंट निर्जीव है तो पैसिव है तो हैजंट बीन यूज्ड, तो ये तो आंसर बिल्कुल सही है, ये होना चाहिए बाबा जी no correction required, no correction required. क्यों? सिंस या फॉर का इस्तेमाल परफेक्ट में भी हो सकता है और परफेक्ट कंटिन्यूअस में भी हो सकता है, और यहाँ चूंकि इस्तेमाल नहीं हुए हैं, इस्तेमाल नहीं किए गए हैं, ये पैसिव वॉइस है। जब सब्जेक्ट निर्जीव होता है तो पैसिव होने की संभावना बढ़ जाती है, तो have has plus been plus verb three passive voice भी हो गया, ये तो has plus been plus I तो एक्टिव वॉइस हो जाएगा ना, हम लोग को पैसिव वॉइस चाहिए तो इस्तेमाल नहीं हुआ है तो यही लगा दिया गया, और सिंस लगा है तो परफेक्ट टेंस में भी तो सिंस या फॉर लग ही सकता है, तो बन गया नो करेक्शन रिक्वायर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Every officer and every resident of this village is determined to do their. बुआ जी जब ईच या एवरी आ जाता है, ध्यान से देखा जाएगा, जब ईच या एवरी आ जाता है वाक्य में तो आपको वहां पे उसके बदले ही फैमिली का इस्तेमाल करना होता है, हिज का इस्तेमाल होता है या हर का इस्तेमाल होता है, कभी भी दे का इस्तेमाल नहीं होता है। तब हम लोग को जो इसका आंसर चाहिए वो जी वो हो जाएगा टू do his best. देखिए तो कहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ लिखा है टू do his best. तो आंसर कौन सा हो जाएगा बउआ जी? आंसर हो गया आपके पास सी। क्लियर है, समझ में आ रहा है सवाल कैसे बन रहा है? वेरी गुड, कंफर्टेबल बनना चाहिए। चलिए इसमें क्या करना है वो जिसका अप्रोच सीखिए, सेंटेंस अरेंजमेंट है, एकदम नए टाइप में ऐसा पूछा जा रहा है। देखिए कितना आराम से सवाल बनेगा, बस सीखिएगा, सीखिएगा तो समझ में आ जाएगा। कमजोर बिंदु को ढूंढिए। कमजोर बिंदु यहाँ पे मुझे क्या मिला है, कमजोर बिंदु क्या होता है, हर एक शब्द का अंतिम, हर एक सेंटेंस का अंतिम शब्द और दूसरे का पहला शब्द, यही देखिएगा। और कुछ नियम फिक्स होते हैं, जैसे एडजेक्टिव के बाद नाउन आएगा, ठीक है, प्रीपोजिशन के बाद I N G या नाउन आएगा, ठीक है, ये सब इसी को कमजोर बिंदु कहा जाता है। मॉडल्स के बाद वर्ब वन आएगा, टू के बाद वर्ब वन आएगा, इसी को कमजोर बिंदु कहा जाता है। अब ध्यान से देखिए कितना इजीली ये बनेगा। यहाँ बउआ जी लिखा है इन्वायरमेंटल, अच्छा ए लगा है तो एडजेक्टिव है, अब एडजेक्टिव के बाद हमको नाउन चाहिए, तो किस लाइन का शुरुआत नाउन से है, ध्यान से देखा जाएगा। अच्छा ये तो कभी नहीं होगा, फॉर से शुरुआत है, क्राइसिस नाउन हो सकता है, अनदर नाउन नहीं है। श्योर है कि ए के बाद सी होगा, ए के बाद सी होगा तो निश्चित हो गया, तो ए के बाद सी किसमें किसमें है, सी में है और डी में है। ध्यान से देखा जाएगा, ए के बाद सी या तो सी में है या डी में है। अब ध्यान से देखा जाएगा ये कितना कंफर्टेबली बनेगा, या तो बी डी ए सी होगा या ए सी बी डी होगा। ध्यान से देखा जाए तो जो बी का अंत है वो येट से हो रहा है और सी का अंत वर्ल्ड से हो रहा है। ध्यान से देखा जाएगा, येट से वाक्य खत्म ग्रामर में एक ही कंडीशन में होता है, Ram has not come yet, जब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस निगेटिव में होता है। क्या बी वाले लाइन में कहीं निगेटिविटी आपको दिख रहा है? नहीं, तो ये तो is yet, ये तो बाकी का बात कर रहा है। येट क्लास में पढ़ाया गया था, येट के तीन नियम जिसमें से एक बतलाया गया था, जब कोई काम बाकी होता है तो येट कर, जैसे English is yet to study, English पढ़ना बाकी है। तो यहाँ तो ऐसा तो ये अंत तो होगा नहीं येट से, तो अंत कैसे होगा, नाउन से होगा, यानी कि सी अंत में जाना चाहिए, सी अंत में जाना चाहिए, तो आंसर कौन सा हो जाएगा बउआ जी, ये कट जाएगा, बी डी ए सी हो जाएगा, बन गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं और आराम से बनेगा, अप्रोच सीखिए। अब इस क्वेश्चन को देखिए और आपका अप्रोच क्या होना चाहिए पहले सोच लीजिए। देखिए इसके अंत में है ऑफ, ऑफ के बाद क्या चाहिए बुआ जी, I N G चाहिए या फिर नाउन चाहिए। यहाँ के अंत में है इकोनॉमी, यहाँ के अंत में है मार्केट, यहाँ पे हुज, देखिए मिल गया। हुज किसके लिए आता है बुआ जी, ये, ये है रिलेटिव प्रोनाउन का नियम। हु या हुज ये किसके लिए आएगा, किसी ना किसी नाउन के बाद आएगा, ठीक है, जिसका, ठीक है, हुज कार, ठीक है, I know the person whose car, I know the country whose economy, तो यहाँ पे हुज आना चाहिए किसी ना किसी नाउन के लिए। तो किस लाइन का अंत नाउन से हुआ है, ठीक है, depending on export markets whose major activity India is uniquely placed as a large economy whose major activity wealth and job creation. तो श्योर है कि ये हुज सजीव के लिए आएगा, मार्केट तो निर्जीव है, देश को सजीव लिया जाता है, ध्यान से देखा जाएगा। As large economy whose activity, activity कौन करता है? सजीव ही करता है ना, एक्टिविटी कौन करता है? सजीव करता है। तो जाहिर सा बात है यहाँ पे आपका सवाल वैसे भी बन गया कि बी के बाद कौन आएगा, सीधा डी आएगा। तो बी डी किसमें लिखा है? तो बी डी सिर्फ एक ही ऑप्शन में लिखा है, सी। देखिए बन गया सवाल, कंफर्टेबल बनेगा। अच्छा अगले क्वेश्चन पे सेम अप्रोच देखा जाए, देखिए बनेगा। अच्छा इसमें सबसे कमजोर बिंदु क्या मिलेगा बाबू जी, ढूंढिए। तो हमको इसमें कमजोर बिंदु मिल रहा है, ध्यान से देखते हैं, सच मिल गया। सी के लास्ट में लगा है सच, देखिए सच। अच्छा सच के बाद क्या आ सकता है? तो सच के बाद नाउन आ सकता है, और सबसे कंफर्टेबली सच के बाद एज आ सकता है, सच एज एकदम शुद्ध फिक्स है। तो श्योर है कि आपका कौन सा लाइन था, सी था, सी के बाद कौन सा आएगा आपका, बी आएगा। तो सी के बाद बी किसमें लिखा है, सी के बाद ए है, सी के बाद बी, ये आंसर होना चाहिए। कोई और आंसर है तो देख लेते हैं, ध्यान से देखा जाए। सी बी किसी और में है तो नहीं, सी बी किसी और में नहीं है, तो फिक्स हो गया कि सी बी डी आंसर हो गया फिक्स। चलिए बन गया। देखिए इस पे अप्रोच लगाइए, देखिए बनेगा सवाल, इसको सीखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा क्या आपका इसमें अप्रोच होना चाहिए? देखिए फिर अप्रोच दिख गया, देयर इज, सीधा सा नियम आपको पता है कि अगर देयर के बाद आर लिखेंगे तो आगे प्लूरल सब, हमको प्लूरल सब्जेक्ट चाहिए, और अगर देयर के बाद इज लिखेंगे तो आगे सिंगुलर सब्जेक्ट चाहिए। तो इसके बाद कोई नाउन चाहिए जो सिंगुलर चाहिए, एक्वायर्ड नाउन नहीं है, एवरी रीजन नाउन है, अदर इंडियन स्टेट्स प्लूरल है, तो श्योर है कि सी के बाद बी के अलावा कुछ और नहीं आएगा। तो सी के बाद बी किसमें लिखा है, तो एक ही है सी बी, आंसर डी लगा दीजिए, बन गया। अप्रोच सीखिए, और ऐसे सेंटेंस अरेंजमेंट बहुत आराम से बनता है, बहुत जल्दी। अच्छा 25 इस पर अप्रोच लगाइए, जो सोचना है सोच लीजिए। देखिए इसका अप्रोच हमारा क्या होना चाहिए बउआ जी, हम्म, चलिए कुछ खास तो दिख नहीं रहा है, तो एक ही चीज़ मुझे क्या दिखा, इन। इसके बाद या तो I N G आएगा या नाउन आएगा, या तो वर्ब I N G रूप में या नाउन आएगा। इन के बाद ओनली नहीं आ सकता है, इन के बाद एरियाज आ सकता है, इन के बाद ओवर नहीं आ सकता है। तो इन के बाद एरियाज मतलब श्योर है कि बी के बाद ए आएगा। तो किसमें किसमें बी के बाद ए लिखा है, ध्यान से देख लिया जाए। बी ए इसमें लिखा है, इसमें नहीं है, इसमें इसमें नहीं, आंसर मिल गया बी ए बन गया। देख रहे हैं कैसे बन रहा है, बस अप्रोच बेसिक, एकदम बेसिक ग्रामर को पकड़ के बनाइए, सवाल बन जाएगा, कोई दिक्कत तकलीफ नहीं। चलिए अब आते हैं इसमें क्या करना है बउआ जी। अच्छा मिस स्पेल्ड है, हाँ देखिए बउआ जी, इसमें ग्रामेटिकल एरर भी है और, और आपका स्पेलिंग एरर भी हो सकता है। तो जब यहाँ पास्ट आ गया, ध्यान से देखिएगा बउआ जी, जब यहाँ पे पास्ट आ गया वर, तो वर के बाद कभी भी प्रेजेंट टेंस थोड़े आएगा, पास्ट के बाद पास्ट आता है, तो ये विटनेस्ड होना चाहिए, तो गलती क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन को देखा जाए। अरे यार, चलिए अगले क्वेश्चन को आया जाए। On the one hand inform discussion. अच्छा देखा जाए बउआ जी, कितना आसान सवाल है। यहाँ पे जो डिस्कशन से या नाउन है, नाउन के पहले क्या होता है, एडजेक्टिव होता है, तो इन्फॉर्म होगा कि इन्फॉर्म्ड होगा, तो इन्फॉर्म्ड होना चाहिए, तो गलती किसमें हो जाएगा, बी में हो जाएगा। आसान सा सवाल। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं कंफर्टेबली। विथ स्ट्रॉन्गर हेडविंड्स, देखिए हेडविंड कहते हैं जब आगे से जो हवा आती है परेशानी, आमतौर पे प्लूरल फॉर्म में आता है जब तक इसके आगे कोई आर्टिकल नहीं लगता है। कोई आर्टिकल तो है नहीं ए, तो ये ऐसे मौके पे ये आमतौर पे प्लूरल फॉर्म में होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा बाबा जी इसका, इसका आंसर हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, ए, हेडविंड्स होना चाहिए, परेशानी प्रॉब्लम्स होता है। ठीक है, चलिए अगले पे आते हैं। Australia among the world's largest wheat exporters has been forced to take recourse. बउआ जी वर्ड होता है R E C O U R S E, यहाँ पे जब तक ई नहीं लगाएंगे इसका अर्थ होता है हेल्प लेना, हेल्प। ठीक है, कंडीशंस में जैसे अभी दवा वगैरह लिया जा रहा है तो उसको हेल्प लेने को रिकॉर्ड्स कहा जाता है। तो स्पेलिंग एरर था, सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले पे आते हैं thirty. Several industrialised democracies voter disillusionment with the principal parties is yielding a fragmented polity, all are correct. इसमें कोई एरर नहीं है, सभी पूरी तरह सही हैं। ध्यान से देखा जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल आर करेक्ट। तो इसको बड़ा आराम से डिस्कशन किया गया है। चूंकि मुझे समय नहीं मिल रहा था इसीलिए मैंने इसका पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन नहीं बनाया, उसमें भी ज़रा समय लग जाता है। थोड़ा बहुत आप लोग को तकलीफ हुआ होगा देखने में, अगले बार से मैं कोशिश करूंगा कि समय पे आ जाए। कमेंट करके बतलाइएगा कितने मार्क्स हैं, समझ में आया या फिर नहीं आया। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much, have a nice day.